सब्सक्राइब कीजिए Sampat Techno चैनल को और इस बेल वाले आइकन पे क्लिक कर लीजिए ताकि इसी प्रकार का और भी महत्वपूर्ण वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिले।
Hello friends, मैं हूं संपत कुमार। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप पोस्ट ऑफिस में Complain कैसे कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए आपने किसी को कोई पार्सल या कोई लेटर सेंड किए हैं, उसको समय से नहीं पहुंचा है, काफ़ी देरी हो गया है और आपको जो पोस्ट ऑफिस के द्वारा कॉन्सिगमेंट नंबर यानी कि वो ट्रैकिंग आईडी मिला है, उससे आपका सामान ट्रैक नहीं हो रहा है, तो इस परिस्थिति में आप पोस्ट ऑफिस का Complain कहाँ, कब और कैसे करेंगे अपना मोबाइल से बिल्कुल फ्री में, इसी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे इस वीडियो में पूरा विस्तार से। इसका मैं डेमो आपको Complain करके दिखाऊंगा, तो आप इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर बने रहें। और इस बात पे तो फ्रेंड्स बनता है पहले एक लाइक, प्लीज़ आप इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए। तो चलिए मैं चलता हूँ अपना मोबाइल के स्क्रीन पे आपको डेमो दिखाने के लिए। तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूँ अपना मोबाइल के स्क्रीन पे। आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है indian postoffice और सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ये नीचे इतना रिजल्ट शो हो जाएगा। यदि आप मोबाइल से कर रहे हैं ये Complain तो यहाँ जो आप तीन डॉट देख रहे हैं, इस थ्री डॉट पे क्लिक करके स्क्रॉल डाउन करके आना है नीचे, और यहाँ जो डेस्कटॉप साइट देख रहे हैं इसके आगे जो ये चेक मार्क किया हुआ है आपको ये कर देना है। इससे ये फ़ायदा होगा कि इस ये डेस्कटॉप वर्जन में खुल जाएगा, आपको कोई परेशानी नहीं होगा, क्योंकि मैं अभी डेस्कटॉप वर्जन में वर्जन में बता रहा हूँ, ठीक है, तो आपको कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद यहाँ जो लिंक आया हुआ है आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए किस टाइप से इसका पेज, जो ये भारतीय डाक का ऑफिशियल पेज है वो इस टाइप से ओपन होता है, ठीक है। आपको स्क्रॉल डाउन करके आना नीचे, यहाँ जो आप देख रहे हैं हेल्प एंड सपोर्ट, आपको इस ऑप्शन पे एक बार क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ रहा है कस्टमर सपोर्ट का, ठीक है। आपको कस्टमर सपोर्ट पे आपको क्लिक करना होगा। चलिए मैं कस्टमर सपोर्ट पे क्लिक कर दिया। तो उसके बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ रहा है, यहाँ देखिए लिखा हुआ है रजिस्टर your complain, यानी आप अपना Complain दर्ज करें। और यहाँ है ट्रैक your complain, आप जब Complain करेंगे तो उस पर क्या कार्रवाई हुआ है उसको आप यहाँ से ट्रैक भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं पहले रजिस्टर Complain पे क्लिक करता हूँ। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं कि उसका Complain का जो है वो फॉर्मेट आ चुका है। तो ये बहुत छोटा सा फॉर्म है, ठीक है, इसी को फिल करके भेजना है। तो अब यहाँ देखिए फटाफट मैं आपको बताता हूँ। ये जो पहला वाला ऑप्शन देख रहे हैं, सबसे पहले मैं यहीं से शुरू करता हूँ। इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करते ही आपको ये पूछा जा रहा है कि आपका जो है Complain किस प्रकृति का, आप यानी Complain किस मैटर से संबंधित है ठीक है। तो मैंने आपको बोला था कि स्पीड पोस्ट का लेटर था वो जो है डिले हो गया है, तो यहाँ पे स्पीड पोस्ट लेटर, यहाँ पे बहुत काफ़ी ऑप्शन है, आपके अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ देखिए Complain आया हुआ है, ठीक है। तो इसमें जो आपका Complain है जिस नेचर का, जैसे देखिए non delivery deliver of article, यानी नॉन डिलीवरी ऑफ आर्टिकल, यानी आर्ट जो है वो डिलीवरी नहीं हुआ है, तो चलिए इसी को मैं चुन कर चूज कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए डेट ऑफ ट्रांजैक्शन, इसका मतलब ये है कि आपने जिस दिनांक में उसको भेजे हैं वो लेटर, वो आपको यहाँ डालना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो नंबर देख रहे हैं, यहाँ कोई मोबाइल नंबर का बात नहीं है, यहाँ आपका जो ट्रैकिंग आईडी है आप उस नंबर को यहाँ डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे यदि इंडिया से है तो यहाँ आप क्लिक करेंगे, अथवा अदर से है तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे यदि, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का पिन कोड डालना है और सर्च करना है, ठीक है। आप पोस्ट ऑफिस का पिन कोड डाल के सर्च करेंगे, तो चलिए मैं एक बार डाल के सर्च कर लेता हूँ। तो उसमें जैसे मैंने पिन कोड डाल के सर्च किया तो यहाँ पे दो पोस्ट ऑफिस आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक ठो को यहाँ पे जो देख रहे हैं क्लिक करके आप जो यहाँ सेलेक्ट देख रहे हैं, यहाँ पे सेलेक्ट है, आपको ये सेलेक्ट पे क्लिक कर लेना है, तो वो पोस्ट ऑफिस यहाँ आ जाएगा, ठीक है। ये पता नहीं जो भी पोस्ट ऑफिस हो, मैं कोई नंबर डाल के यहाँ सर्च पे क्लिक किया तो ये पोस्ट ऑफिस आ चुका है, ठीक है। उसके बाद जो यहाँ देख रहे हैं नंबर, यहाँ पे ये गलती से डाला गया है, इसको आप इग्नोर कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपसे मांगा जा रहा है, ठीक है। आप यहाँ मैक्सिमम 200 कैरेक्टर्स ही लिख सकते हैं इस बॉक्स में, ठीक है। तो इसमें आप लिख दें, जैसे कि आपका जो Complain था वो तो आपको यहाँ चूज करना था, ठीक है, नॉन डिलीवरी यानी कि मुझे डिलीवर नहीं हुआ है। इसके बावजूद भी यदि आप कुछ बात यहाँ लिखना चाहते हैं तो आपके लिए ये लिखने का ऑप्शन दिया गया है, आप वो लिख दें, ठीक है। उसके बाद देखिए आप जहाँ भेज रहे थे वो लेटर, उसका यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का डिटेल यहाँ पे देना। उसी तरह से आप जो है पिन कोड डाल के यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे तो पोस्ट ऑफिस का डिटेल आ जाएगा। यदि आप वो लेटर इंडिया में भेजना चाहते थे, भेज रहे थे, तो आपको इस पर क्लिक करना है, यदि अदरवाइज आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है सेंडर। यदि आप कोई भी एप्लीकेशन किसी को भेजते हैं बाय पोस्ट, तो आपको उस पर दो एड्रेस देना होता है, एक रिसीवर का और एक सेंडर का। यदि आप दोनों अपना ही एड्रेस देंगे तो वो चिट्ठी घूर फिर के फिर आप ही के यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है। तो सेंडर का एड्रेस जो है आपको यहाँ देना है, ठीक है। आप यहाँ आसानी से दे सकते हैं, कुछ नहीं है, पिन कोड, ईमेल आईडी वही सब है, आप दे देंगे। लेकिन यहाँ ध्यान रखिएगा कि आप मैक्सिमम हंड्रेड कैरेक्टर ही इसमें फिल कर सकते हैं, ठीक है, ये वाला बॉक्स में, ये वाला में, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे जो है एड्रेस उसका देना है जिसको आप वो लेटर भेज रहे थे, ठीक है। उसके बाद ये जो देख रहे हैं कैप्चा कोड, इसको इस बॉक्स में डाल के आपको यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देना है। आप जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है Complain नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो वो Complain नंबर को आपको संभाल के रखना है, क्योंकि आपकी Complain पे क्या-क्या एक्शन लिया गया है वही Complain की मदद से आप जान सकते हैं, ठीक है। तो आपको वो Complain संभाल के रखना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको वहीं फिर लेके चलता हूँ। तभी तक तो आप यहाँ तभी आपको हम लाए थे, ठीक है। ट्रैक योर Complain और रजिस्टर योर Complain, ये पेज तो आप खोलने के लिए जानते ही हैं, ठीक है। तो आ, उसके बाद आपको ट्रैक योर Complain पे क्लिक करना है यहाँ पे। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। तो ट्रैक योर Complain में आप देख लीजिए, आपको यहाँ पे अपना Complain नंबर इसमें डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ पूछा जा सकता है कैप्चा वगैरह। यहाँ पूछा जा रहा है कि वन प्लस वन कितना होगा, तो इसमें टू लिख के आप यहाँ सर्च बार सर्च पे क्लिक कर देंगे। यहाँ जो सर्च है, यदि इन केस ये कैप्चा आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या लिखा हुआ है, तो आप इस पर यदि क्लिक करेंगे तो यहाँ का कैप्चा जो है कोड ये बदल जाएगा, फिर नया आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आप जान सकते हैं अपना Complain का स्टेटस, ठीक है। तो यहाँ मैं कोई Complain नहीं कर रहा था, सिर्फ आपको डेमो करके दिखा रहा था कि कैसे किया जाता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे कोई Complain दर्ज नहीं किया, सिर्फ आपको बताने के पर्पज़ से ही मैं ये वीडियो बनाया था। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही यदि वीडियो संबंधित आप मुझे कुछ सुझाव देना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट ज़रूर करें।